Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं लेकर आई हूँ Lehsuna bhindi। Lehsuna bhindi नाम सुनने से पता लग रहा होगा कि लहसुन भी डाला है मैंने इसमें, कि मैंने लहसुन से बनाई है और बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनी है क्योंकि थोड़ा सा टेस्ट अलग हो गया है। एक ही चीज़ खाते खाते हम लोग बोर हो जाते हैं सेम चीज़ सेम तरीके से, तो मैंने सोचा क्यों ना कुछ अलग तरीके से बनाई जाए जिससे इसका टेस्ट भी अच्छा हो जाए और खाने में भी बहुत अच्छी लगे। कोई ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स नहीं डाले हैं मैंने। तो देखिए स्टार्ट करते हैं। मैंने एक कढ़ाई ले ली है, अब उसमें तेल डालेंगे। तेल की क्वांटिटी हमें कम ही रखनी है क्योंकि भिंडी में जब हम तेल डालते हैं, भिंडी की सब्ज़ी बनाते हैं, तो भिंडी में तेल ज़्यादा नहीं लगता है, भिंडी तेल नहीं पीती है तो तेल ज़्यादा ज़्यादा हो जाता है, इसलिए हमें कम रखना है। अब हम इसमें डालेंगे अजवाइन और थोड़ी सी हींग। भिंडी हम अजवाइन से छौंकते हैं और उसमें हमने डाल दिया बारीक कटा हुआ लहसुन। लहसुन की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रखें और लहसुन को अच्छे से भून लेंगे थोड़ा सा ब्राउन होने तक। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे प्याज। प्याज हमने लंबे बारीक कटे हुए रखे हुए हैं, अभी देखते हैं वो डालेंगे इसमें। जब तक लहसुन नहीं भुन जाता तब तक हम इसमें प्याज नहीं डालेंगे। लहसुन भुन जाएगा उसके बाद हम इसमें प्याज ऐड कर लेंगे। देखिए भिंडी बनने में कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, मैक्सिमम 10 से 15 मिनट में भिंडी बन के रेडी हो जाती है। तो सबसे जल्दी बनने वाली रेसिपी है, सब्जी है मतलब सबसे जल्दी बनने वाली। तो देखिए बन गई, आ, ये भुन गया है लहसुन और इसमें हमने डाल दिया हरी मिर्च, थोड़ी सी हरी मिर्च भी भुन जाएगी। और अब डाल देंगे हम इसमें प्याज। प्याज की क्वांटिटी देखिए थोड़ी सी ज़्यादा रखी है क्योंकि भिंडी में प्याज ज़्यादा अच्छी लगती है इसलिए। और अब इसको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा देर तक हमें इसको फ्राई नहीं करना है क्योंकि हमें भिंडी के साथ इसको पकाना है। तो अगर प्याज पहले ही ज़्यादा पक जाएगी तो टेस्ट नहीं आएगा। तो एक से दो मिनट तक सिर्फ हमें इसको भूनना है प्याज को। साथ में हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे जिससे कि प्याज थोड़ी सॉफ्ट हो जाए और नमक प्याज में अच्छे से मिक्स हो जाए। बस इसको मिला देंगे नमक को। देखिए बस इतना ही भूनना है, थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। अब हम इसमें मसाले और सॉरी पहले हम डालेंगे इसमें भिंडी। भिंडी आप मसाले पहले भी ऐड कर सकते हैं और भिंडी के बाद भी ऐड कर सकते हैं, जैसे आपकी चॉइस। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप मसाले बाद में ही डालें, मसाले पहले भी ऐड कर सकते हैं। अब भिंडी डाल दी है, उसके बाद चलिए अब ड्राई मसाले जो भी हम डालते हैं वो डाल लेते हैं इसमें। मैंने थोड़ी सी डाली है इसमें लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर डाला है और साथ धनिया पाउडर मैंने दो चम्मच डाला है। धनिया पाउडर की क्वांटिटी थोड़ी सी हम ज़्यादा रखेंगे। साथ में डाला है मैंने हल्दी और एक चुटकी गरम मसाला। गरम मसाला मैं खाने में बहुत कम यूज़ करती हूँ, कम का मतलब कम क्वांटिटी में, क्योंकि ज़्यादा नुकसान देता है, इसलिए गरम मसाले की क्वांटिटी हम ट्राई करें कि कम से कम ही रखें। और अब इसमें मैं आमचूर पाउडर नहीं डालूँगी, इसमें मैं डालूँगी नींबू। दो नींबू मैंने इसमें निचोड़ लिए हैं। नींबू से क्या होता है आ, ऐसा नहीं है कि गलेगी नहीं सब्ज़ी नींबू डालने से पहले अगर हम डाल देंगे बिल्कुल बहुत अच्छे से गल जाती है। जो नींबू का पानी होता है वो भी थोड़ा सा उसमें मिक्स हो जाता है और अच्छे से सब्ज़ी गल जाती है। और अब हम नमक डालेंगे। नमक हम पहले ऑलरेडी डाल चुके हैं तो इस बात का ध्यान रखें कि नमक हमें थोड़ी कम ही डालना है। भिंडी में बहुत जल्दी तेज़ हो जाता है नमक तो नमक की क्वांटिटी थोड़ी हल्की रखें। कम नमक होगा तो हम बाद में, हमें अगर और ज़रूरत है तो हम बाद में ऐड कर सकते हैं, बट अगर तेज़ हो गया नमक तो सब्ज़ी का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखें, भिंडी में थोड़ा नमक हल्का ही रखें। और डालने के बाद अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसको हम ढक देंगे। देखिए भिंडी को, भिंडी की सब्ज़ी में क्या होता है, हमें ज़्यादा नहीं चलानी चाहिए, करछी ज़्यादा नहीं मारनी चाहिए भिंडी की सब्ज़ी में, क्योंकि जो इसमें रेशे रेशे दिख रहे हैं अभी आपको, वो एकदम चिपक जाती है सब्ज़ी। अगर हम ज़्यादा इसको चलाएँगे या ज़्यादा बार हम इसको भूनेंगे, करछी मारेंगे तो इसमें तो हमें एक से दो बार ही चलानी है। और ये देखिए सिर्फ पाँच से दस मिनट लगे हैं इसको बनने में और सब्ज़ी बन के रेडी हो गई है। तो गाइज़ आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ कि मेरी ये नई तरीके से बनाई हुई सब्ज़ी आप लोगों को कैसी लगी है। बना के ट्राई भी कीजिए, बहुत अच्छा टेस्ट है। और अगर चैनल पर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।